नमस्कार, आप सभी का against corruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत हमारे राज्य के या हमारे देश के किसी भी लोअर कोर्ट, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट भी rti act सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के दायरे में है। इसलिए हम लोग कोर्ट से भी सूचना प्राप्त कर सकते हैं। चलिए, यदि कोर्ट के लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा सूचना अधिकार अधिनियम 2005 का पालन नहीं किया जाता है तो इसके खिलाफ हम लोग धारा 18 के तहत किस प्रकार शिकायतवाद दायर कर सकते हैं। मैंने एक बिहार के एक व्यवहार न्यायालय में एक rti लगाया था, जिसे वहाँ के लोक सूचना पदाधिकारी के द्वारा या उनके स्टाफ के द्वारा यह कहकर आवेदन वापस कर दिया कि लोक सूचना पदाधिकारी उदाकिशुनगंज न्यायालय में नहीं है, अतः वापस किया। इसी के खिलाफ मैं सूचना आयोग में धारा 18 के तहत शिकायतवाद करने जा रहा हूँ। आप लोग अवश्य देख लें, यह उनके द्वारा वापस किया गया यह पत्र है। देखें, लोक सूचना पदाधिकारी उदाकिशुनगंज न्यायालय में नहीं है, अतः वापस किया करके यह वापस कर दिया गया है। और मैंने लोक सूचना पदाधिकारी पीआईओ व्यवहार न्यायालय उदाकिशुनगंज, यह मधेपुरा जिला में है, बिहार राज्य में है, इसे वापस कर दिया गया था। इसी के खिलाफ मैं सूचना आयोग में राज्य मुख्य सूचना आयुक्त के समक्ष धारा 18 के तहत शिकायतवाद दायर करने जा रहा हूं। आप लोग भी इस तरह अवश्य शिकायतवाद दायर कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग देखें, बिना स्किप किए हुए इसे पूरा देखेंगे। सत्यमेव जयते। सेवा में श्रीमान राज्य मुख्य सूचना आयुक्त, बिहार सूचना भवन, पटना 15। विषय rti act 2005 का पालन न कर आवेदन को वापस करने के संबंध में धारा 18 के तहत शिकायतवाद। मैं अपना नाम लिख दिया हूँ, शिकायत करता हूँ बनाम लोक सूचना पदाधिकारी सह न्यायिक दंडाधिकारी, उनका नाम यदि जानते हो तो नाम भी दे दें। व्यवहार न्यायालय उदाकिशुनगंज, जिला मधेपुरा। महाशय, मैं प्रवीण कुमार शर्मा, पिता विश्वेश्वर प्रसाद शर्मा, राघोपुर टीकर, नाथनगर, भागलपुर, सविनय निवेदन पूर्वक कहना चाहता हूं कि पहला, मैं rti act 2005 के तहत प्रपत्र क द्वारा रजिस्टर्ड डाक से उपर्युक्त कार्यालय के लोक सूचना पदाधिकारी से वांछित सूचनाएं की मांग किया था, छाया प्रति संलग्न है। दूसरा, लेकिन लोक सूचना पदाधिकारी के कार्यालय द्वारा मेरे आवेदन को यह कहकर लौटा दिया कि लोक सूचना पदाधिकारी उदाकिशुनगंज न्यायालय में नहीं है, अतः वापस किया। तीसरा, इस प्रकार लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा RTI act 2005 का उल्लंघन किया गया, जो जानबूझकर अपने कर्तव्य की लापरवाही को दर्शाता है। चौथा, कोर्ट भी RTI act 2005 के दायरे में है, इस कारण दोषी लोक सूचना पदाधिकारी पर सूचना अधिकार अधिनियम की धारा बीस एक व बीस दो के तहत कार्रवाई कर मुझे न्याय दिलाने की कृपा की जाए। हर शिकायत बाद या द्वितीय अपील के साथ स्वघोषणा पत्र भी लगता है, आप लोग ध्यान रखेंगे, स्वघोषणा इसी के साथ लगाएंगे। मैं इस संबंध में आयोग में कोई अन्य द्वितीय अपील या शिकायत बाद दायर नहीं किया है और यह मामला किसी अन्य प्राधिकार या न्यायालय में लंबित नहीं है। अपना हस्ताक्षर करेंगे, मोबाइल नंबर दे सकते हैं। अनुलग्न में प्रपत्र को वापस किए गए डाक की प्रति और शुल्क के प्रति यह प्रपत्र को भी इसके साथ लगा देंगे, सेल्फ अटेस्टेड करके ध्यान रखेंगे। यह प्रपत्र क का फॉर्म था जिसे मैंने भेजा था और यह डाक का था जिसे वापस कर दिया गया था। आप लोग अवश्य इस सभी को स्वअभिप्रमाणित कर शिकायत बाद दायर कर सकते हैं, जिससे हम लोगों को लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा दबाव न देकर सही समय पर सूचना उपलब्ध करवा सके। शिकायत बाद में कोई शुल्क नहीं देना होता है, इसका भी ध्यान रखें। यह निःशुल्क दायर किया जा सकता है, जबकि द्वितीय अपील में बिहार में दस रुपये का शुल्क भी लगता है। हमारे इस चैनल में दो तरह के वीडियो बनाए जाते थे, एक भ्रष्टाचार से संबंधित अगेंस्ट करप्शन का प्लेलिस्ट में वर्णन है, जिसमें RTI, लोकायुक्त, लोक शिकायत से संबंधित वीडियो है, उसे अवश्य सब्सक्राइब कर देखें। तथा एक हेल्थ इज वेल्थ, स्वास्थ्य ही हमारा असली धन है, स्वास्थ्य पर भी मैं पहले वीडियो बनाया करता था, तो हेल्थ इज वेल्थ करके भी उस पर वीडियो बना हुआ है, आप लोग उसे भी अवश्य देखें, जिससे आपका स्वास्थ्य आसानी से ठीक रह सके। और मैं एक्यूप्रेशर चिकित्सा से संबंधित ऐसा वीडियो डाला करता था, आप लोग अवश्य देखें। जय हिंद।